हुआ हुआ है दन्यवाद अधक्ष महद है यह बैंगल डिविजन के उपर आज यह जो बिल बिल ने रेजुलिशन आया है इसमें मैं सबसे पहले तो कुछ देर पहले हमारे मानों ने सबस्या श्री श्रवंदेब जिने जो हमें इंफ्लक्स का हाग और हाओ को इसका मैं इस स संदी के वतर से जो भूमी के साथ हम यहां आये हमारी मिट्टी आपकी होती है और हम इंफ्लक्स होते हैं इस चीज के में निंदा करता हूं और दूसरी बात मेरे पास वक्त कम है इसलिए मैं पढ़ता है यहां 15 खंड़ के काल खंड़ में लेके आया हूं हमारी इतियास का स इस डिविजन के संदर्व में पूरे सदन को और सरकार को यह कुछ पूछना चाहता हूं है उन्नाईस सितंबर दोजार तेईस टीमसी अलाइंस भारत्य गोर्खा प्रसतांत्रिक मोर्चा के अनित थापा ने गोर्खा लेंड के नाम पर चुनाओ जीता जीटिये चुनाओ और उसने उन्नाईस सितंबर को जीटिये सावा में गोर्खा लेंड प्रस्ताव ले आया वो आपका अलाइंस है आप हमारी तरफ उंगली दिखा रहे हैं तीन उंगली आपको दिखा रहा है 21 अक्तबर 2020 को गोर्खा लेंड मांगने वाले सब्से सशक्त पार्टी गोर्खा जनमुक्ती मोर्शा के साथ आपने अलाइंस किया कि दुआजार 22 का भाइफ बाइफोटा में अलग राजिय के प्रवल ढावेदार अनन् measure मांदितन्य बाइफोटा का ओपार आपका मुक्यमंत्री ने वेधा हमारा भी मुक्खय मन्द्री है और आप हमारी तरफ प्रस्न हमारी तरफ निगहा हमारी तरफ संद्य आ हां यह माग है इसको मैं शिकार करता हूं यह माग है लेकिन मैं आज खोड़ा उत्ते जित हुआ इसलिए कि हमें इंफ्लक्स कहा गया मैं पार्टी आपके टीम्सी पार्टी और मुख्यमंत्री महोदाय को पुछना चाहता हूं गोरखालिंग मांगने वाले दनों के साथ आपका या उष्वियर मांगने वाले नेताओं के साथ आपका क्या संबन्द है वो क्लियर किजिया आज पहले सब apartments उसके बाद हमारी सर्थ निखा दिखाईए और संब्यान बहारते संब्यान के धारा दो कहतीए संसद विधी द्वारा एसे निमंदनों और शर्तों पर जो ठीक समझे संग में नए राजयों को प्रवेश्या उनकी स्थापना कर सकेगी धारा तीन कहती है संसद विधी द्वारा किसी राजय में उसका राजय सेत्र अलग करके अतवा दो या अधिक राजयों को या राजय भागो यह इंडिन कोस्टिशन के अगेंस में है यह यहां नहीं आना चाहिए यह सेंट्र सब्जेक्ट है यह स्टेट सब्जेक्ट नहीं है और हमारी मुख्यमंत्री बार बार कहती है कि यह दिल्ली की सब्जेक्ट है लेकिन आज आपी के पार्टी ने यहां लाया हाँ अब यह उठता है इसके पीछे जो अइतियासिक कारण है बाउगलिक कारण है आर्थिक सांस्कृतिक बहुत सारा कारण है यह पूरा छेत्रा जिस छेत्र में डिमांड उठ रहा है यह इंटरनल कोलोनियलिजम की सिकार रहा है इतियास को ध्यान में रखकर निसो सताशी में पस्यमंगाल सरकारने ग्वरकले अगफालेन एघिटेशन दे इशिव जनाम में एक वाइपर निकाला जिसके प्रिष्टा चार पर लिखा था In other words, the present territory of Darjeeling historically belonged to Sikkim and Bhutan. And were included in India following wars and agreement with these two countries. Only the tarai part of the territory was for a time conquered by Nepal from Sikkim, but was then returned to Sikkim in 1860. इसी तरह, Kojbihar Rajabhi, Shwadinta के बाद, Indian Independence के बाद, 1949 में भारत में शामिल किया गया. दारजिली 1956 में The Absorpt Areas Laws Act 1954 के तहट बंगाल में सामिल किया गया. इसलिए ये इतिहास के आधार पर जन्मा हुआ जन्मा आवाज है. अजिक समोद है. मैं जिस सेत्र से निर्वाजितों कर यहां आया हूँ, इस सदन में आया हूँ, वहां के लोगों ने, हाँ मैं शिकार करता हूँ, मुझे केवल और केवल गोर्खालेंड के लिए मेंडेट दिया है. और मैंने इसलिए आज तर बिदायन सब्वा के अंदर और बिदायन सब्वा के बाहर, जितना भी बयान डिया है, वो सिर्फ मेरा बयान नहीं है, जन्ता द्वारा मुझे दिया गया मेंडेट का आवाज है. इसलिए इस मेंडेट को समझने का जरूरत है. और इसके लिए मैं आज सदन को एक आग्रह करूंगा इस विशे पर बीजेपी की क्या मन्साय है इस विशे पर टी एमसी का क्या मन्साय है यह मौत्वपुर्ण प्रश्ण नहीं है अधिक समोधे मौत्वपुर्श्ण प्रश्ण यह कि इस खेत्र के अधिकांग्स जन्ता का मन्साय क्या है उनकी च्वाइस क्या है यह हमारी च्वाइस की बात नहीं है जन्ता की च्वाइस की बात है इसलिए अगर राज्यसरकार clean राज्मितिक करना चाहती है तो मैं सलाह देता हूं विदा इस तरह का रेजूलिशन लाने से अच्छा वहां के लोग क्या चाहते हैं इसे जानना चाहते हैं तो आप चुनाओ आयोप के माध्यम से उस पूरे चैत्र में रेफरेंडम करवाईए करवाई ये रेफरेंणम ये लोगतंत्री पद्धती है लोगतंत्री की नीव को मजबूत कीजिए मजबूत कीजिए अगर इस सेट रखे राजबंग्शी, गोर्खा, मेच, आधिवासी, तोटो, रावा, लेपचा, भूटिया, डुखपा जैसे यहां के एतनिक कम्यूनिटी की भासा, साहित्य, संस्कार, संस्कृति, रहन सायन, बेश भूशा, सभी बिलुप्ति के कगार पर है आज बहुशंक्यक, और पुनिवेशिक चरित्र की वज़़से यह पूरा छेत्र, पॉलिटिकली, इंबालेंस है अधिक से महोदे इस सेत्र में, अलग रहजे के माग ऐसे ही हवा में नहीं बना है, इन्हें अपना विधान खुद लेखने का अधिकार चाहिए, क्या सरकार ने कभी इस समश्या को शदन में संबोधन किया मैं फिर भी सदन को आगरा करता हूँ, कि आप सुनाव आयोक के माध्यम से, रेफरेंडम करवाईए, तब आपको पता चलेगा, वहां के लोग क्या चाहते हैं, ये बीजेपी की क्या मन्सा है, टीएमशी की क्या मन्सा है, इसकी कोई जरुरत नहीं रहेगी आप करवाई हैं, आप करवा सकते हैं, कैंडरा से मिलके, यहां ये समस्या है, हम दो मिलके, देखिए, आपने में, जब उनने प्रस्ने किया, तो मैं थोड़ा समयल हुंगा, आप वहां के समस्या को शंबदन करने के लिए, ट्राइपाटिक मीटिंग कर सकते हैं, आप कि अमोड़े?